Hey guys, my name is Anuradha. Welcome to our channel GK Guidance and Knowledge. Happy morning to all of you. कैसी है मेरी जीके फैमिली? आई होप सभी अच्छे होंगे। अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रखिए। चलिए शुरुआत करते हैं आज की हमारी वीडियो की। ये वीडियो आपको इन सभी एग्जाम्स के साथ साथ हर उस एग्जाम में फ़ायदा पहुंचाएगी जहाँ पे हर स्टैटिक क्वेश्चन और करंट अफेयर पूछा जाता है। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले दो खास स्पेशल डेज हमारे, उनके बारे में जानते हैं। सबसे पहला डे है world vitiligo world vitiligo day. इसके बारे में जानते हैं। ये एक बीमारी से रिलेटेड है। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं पिक्चर, इनमें स्किन का कलर है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस दिखाई दे रहा है। कहीं कहीं पे उनका जो पिगमेंट है, कलर का जो मेलानिन होता है वो गायब हो रखा है। वो ये बीमारी दुनिया के अंदर एक से दो प्रतिशत लोगों के अंदर पाई जाती है। इसमें शरीर का कलर है वो खो जाता है, जैसे आप पिक्चर में देख रहे हैं। और पेशेंट हैं इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव उनके अंदर इम्पैक्ट पड़ता है, क्योंकि वो सोशली और फिजिकली दोनों ही, सोशली, फिजिकली और साइकोलॉजिकली हर तरह से परेशान हो जाते हैं इसकी वजह से। क्योंकि कभी भी देखने को मिलता है कि बहुत सारी गलतफहमियाँ होती है लोगों के बीच में, मिसकंसेप्शन होते हैं हर एक चीज़ को लेकर। तो इसके रिलेटेड भी सोशल स्टिग्माज हैं और उसकी वजह से उनके ऊपर जो पेशेंट्स होते हैं उनके ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। और मैंने पहले भी कहा है कि किसी के साथ में किसी भी बेसिस के ऊपर हमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहिए। वो आज भी सेम ही बात कहूँगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला डे देखते हैं। Day of the world day for seafarer है ये, इसके बारे में जानते हैं। चलो इसके बाद में क्वेश्चन ही पढ़ लेते हैं, फिर देखेंगे इसके बारे में क्या है। कंसिडर करना है हमें इन सभी स्टेटमेंट को किसके रेफरेंस में, वर्ल्ड सीफेयरर्स डे। ये ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा और इसकी 2021 की थीम रखी गई है seafarers at the core of the shipping future. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है इनकरेक्ट है हमें ये बताना है। फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों या फिर दोनों में से कोई नहीं। तुम्हारा आंसर क्या होगा? इनकरेक्ट पूछा गया है तो दोनों इनकरेक्ट नहीं है, तो हमारा आंसर होगा डी, क्योंकि दोनों के दोनों स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। चलिए देख लेते हैं इसके बारे में। इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है वो सेलिब्रेट करती है हर साल 25 जून को international day for day of the seafarer को, ताकि रिकॉग्नाइज किया जा सके जो भी इन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया है वर्ल्ड के ट्रेड के अंदर, इकोनॉमीज़ के अंदर, क्योंकि ये सी के अंदर जो भी ट्रांसपोर्ट होता है उसकी रक्षा करते हैं। और इस साल दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस के अंदर इसकी ग्यारहवीं एनिवर्सरी सेलिब्रेट की जा रही है और इसकी थीम रखी गई है जैसे कि हमने पहले डिस्कस किया, seafarers at the core of the shipping future. और इस थीम को इसके लिए लिया गया है ताकि इंक्रीज़ किया जा सके जो विजिबिलिटी है सी फेयरर्स की, ताकि अटेन किया जा सके जो इनवैल्यूएबल रोल प्ले किया जाता है उनके द्वारा, वो इसे फ्यूचर में भी कंटिन्यू रखें, उसे दिखाने के लिए ये थीम रखी गई है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। उपासना कामायनी, आप यहाँ पे पिक्चर में देख भी सकते हैं, ये बन गई हैं एम्बेसडर किसकी, फॉरेस्ट फ्रंटलाइन हीरोज़ की। और ये किसके द्वारा अनाउंस किया गया है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा, वर्ल्ड वाइड फंड के द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा या फिर वर्ल्ड बैंक के द्वारा। हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी। ये वर्ल्ड वाइड फंड के द्वारा अनाउंस किया गया है और इनके बारे में जानते हैं आप, ये Ramcharan one of my favourite South Indian hero, उनकी वाइफ हैं। यहाँ पे आप उनकी पिक्चर भी देख सकते हैं। तो उसके बारे में जान लेते हैं। वर्ल्ड वाइड फंड है इनका, ये बन गई है डायरेक्टर। ये वर्ल्ड वाइड फंड ने रिसेंटली इनका जो नाम है वो अनाउंस किया है और ये इससे पहले क्या है, ये डायरेक्टर हैं अपोलो हॉस्पिटल्स की। और ये एक बहुत ही ज़्यादा जानी मानी बिजनेस वुमन भी हैं और वॉइस चेयरपर्सन है अपोलो हॉस्पिटल की। और कामायनी फोकस विल भी, और इनका फोकस रह, रहेगा सर्व करने के लिए स्टेट को पूरी इंडिया के अंदर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें इन सभी स्टेटमेंट को कंसिडर करना है किसके रेफरेंस में, घड़ियाल। यहाँ पिक्चर में देख भी सकते हैं, इनके बारे में बात करें। घड़ियाल हैं वो फिश ईटिंग क्रोकोडाइल होते हैं जो कि हमारे जो नेटिव मिलते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर पाए जाते हैं। ये आयुष्यन के अंदर वल्नरेबल स्टेटस पाए हुए हैं रेड लिस्ट में। और इंडिया के अंदर शेड्यूल फर्स्ट है जो world wild life protection act 1972 उसका भी पार्ट है, उसके अंदर भी लिस्टेड है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है हमें बताना है। First and second, first and third, second या फिर इनमें से सेकंड और थर्ड। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी। क्या हुआ है कि रिसेंटली ओडिशा हमारा एक ऐसा स्टेट है जिसके अंदर तीनों कैटेगरी की जो स्पीशीज़ हैं वो पाई जाती हैं। रेप्टाइल फ्रेश वाटर की घड़ियाल के हैं वो कहाँ पाए जाते हैं? सतकोशिया और मुगर्स हैं, मगर्स हैं वो पाए जाते हैं भीतरकनिका नेशनल पार्क के अंदर। और सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल्स भी पाए जाते हैं। मगर क्रोकोडाइल है वो पाए जाते हैं फ्रेश वाटर हैबिटेट के अंदर और इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर। और ये कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं? मार्शेस के अंदर, लेक्स के अंदर, रिवर्स के अंदर, आर्टिफिशियल पॉन्ड्स के अंदर। और 1982 से ही ये वल्नरेबल लिस्ट के अंदर है, आयुषियन लिस्ट के अंदर। और जो सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल्स हैं वो सॉल्ट वाटर हैबिटेट के अंदर रहते हैं और ये ब्लैकिश वाटरलैंड के अंदर भी पाए जाते हैं। इंडिया के ईस्ट कोस्ट, ईस्ट कोस्ट से लेकर साउथ ईस्ट एशिया तक पाए जाते हैं। जो सुंदाइक रीजन है नॉर्थ ईस्ट ऑस्ट्रेलिया और माइक्रोनेशिया यहाँ पे भी पाए जाते हैं। और ये सबसे ज़्यादा लंबे, ये लार्जेस्ट लिविंग रेप्टाइल हैं क्रोकोडाइल के अंदर आज तक जिनके बारे में साइंटिस्ट जानते हैं। और ये आयुषियन के अंदर किस लिस्ट में आते हैं? ये लिस्ट ऑफ कंसर्न लिस्ट में है 1996 से। घड़ियाल जिनके बारे में अभी हमने बात की, क्वेश्चन था वो फिश ईटिंग ये फिश ईटिंग क्रोकोडाइल है और ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर पाया जाता है। ये पाए जाते हैं कहाँ पे? जो क्लीन रिवर वाटर होता है उसके अंदर। और ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट के, क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्टेटस के अंदर है आयुषियन लिस्ट में। और इन्हें इंडियन जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसके अंदर शेड्यूल फर्स्ट के अंदर रखा गया है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। World investment report two thousand twenty one ये रिलीज़ की गई है किसके द्वारा? वर्ल्ड बैंक के द्वारा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा या UN conference on trade and development के अंदर। आपका आंसर हमें आंसर बताना है। आंसर क्या होगा हमारा? डी। रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो global F D I F D I का फ्लो है वो कम देखने को मिला है। ये सीवियरली हिट हुई है पेंडेमिक की वजह से। इसके अंदर थर्टी फाइव परसेंट है वो प्लग हुआ है, जैसे कि टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर वन ट्रिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट देखने को मिला है, जबकि दो हज़ार जबकि पिछले साल देखने को मिला था वन पॉइंट फाइव ट्रिलियन डॉलर का। इंडिया है उसने रिसीव किए हैं sixty four sixty four billion dollar foreign direct investment के रूप में दो हज़ार बीस के अंदर, और फिफ्थ लार्जेस्ट रिसिपिएंट बना है ये इनफ्लो का वर्ल्ड में। और इंडिया के अंदर एफ डी आई है उसने पुश किया है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री को। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है डब्ल्यू एच ओ ये सेटअप कर रही है एक हब ताकि प्रोड्यूस किया जा सके कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का। तो ये कहाँ पे कर रही है हमें ये बताना है। हमारा हमारे ऑप्शन हैं South Africa, America, India, Bangladesh. तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ए, ये साउथ अफ्रीका के अंदर एस्टेब्लिश करने की बात चल रही है। इसको देख लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ है वो सेटअप करना चाहती है ताकि एक एक हब एक हब सेटअप करना चाहती है ताकि प्रोड्यूस किया जा सके कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स को साउथ अफ्रीका के अंदर। और ये डिसीजन है लिया गया है ताकि जो इन्फॉर्मेशन डिटेल्स और इन्फॉर्मेशन हैं वो लो और मिडिल इनकम कंट्रीज तक भी पहुंचाई जा सके। ये न्यूज़ किसके द्वारा दी गई है? डायरेक्टर जनरल है डब्ल्यू एच ओ के एंटोनियो गुतरेस, उनके द्वारा। यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं, ये साउथ अफ्रीका का मैप है। इसे नाम्बिया, बोट्सवाना, जिम्बाब्वे, मोजाम्बिक, लेसोतो को भी देखने को मिलती है। यहाँ पे इस तरफ इंडियन ओशन है और यहाँ साउथ अटलांटिक ओशन है। आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है गेन ऑफ फंक्शन रिसर्च। ये न्यूज़ रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिल रही है, किससे रिलेटेड है? वायरस के म्यूटेशन से, पैथोजन के म्यूटेशन से, बैक्टीरिया के म्यूटेशन से या फिर प्रोटोजोआ के म्यूटेशन से। हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा बी, ये पैथोजन के म्यूटेशन से रिलेटेड है। के अंदर अल्टरिंग को इन्वॉल्व किया गया है ऑर्गेनिज्म के लैब के अंदर। जीन को भी अल्टर किया जा सकता है, इंट्रोड्यूस किया जा रहा है म्यूटेशन पैथोजन का, और स्टडी की जा रही है ट्रांसमिबिलिटी की, की वायरुलेंस की और इम्यूनोजेनिसिटी की। इसके अंदर बिलीव किया गया है कि ये रिसर्च है वो अलाउ करेगी स्टडी करने की जो पोटेंशियल थेरेपीज़ हैं, वैक्सीन पॉसिबिलिटीज़ हैं और कैसे कंट्रोल किया जा सकता है किसी भी डिजीज़ को फ्यूचर के अंदर। और जो gain of gain of function research है इसके अंदर मैनिपुलेशन है जो सर्टेन पैथोजेनिक माइक्रोब्स की वो डेडली और ज़्यादा ट्रांसमिसिबल होगी और ये अलाउ करेगा उन्हें ग्रो करने में डिफरेंट ग्रोथ मीडियम्स के थ्रू, टेक्निक्स के थ्रू, जिसे सीरियल पैसेज भी बुलाया जा सकता है, जिसे सीरियल पैसेज भी बुलाया जाता है। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम।
इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है किसके बारे में? नीफा वायरस के बारे में। नीफा वायरस है एक ये जूनोटिक डिजीज़ है। जूनोटिक मतलब जानवर से इंसान के अंदर फैलने वाली बीमारी है। फिर ये ओकर होती है, ये किसकी वजह से होती है? अनप्रोटेक्टेड एक्सपोजर होता है अगर हमारा किससे, पिग से, या फिर अनप्रोटेक्टेड कंटेंट है जो टिश्यूज़ हैं जिसके अंदर जो एक बीमार एनिमल है जिसको वायरस है पहले से ही, वो अगर उस टिश्यू को, उसके टिश्यू का इंसान टच कर लेता है तो उसकी वजह से भी ये बीमारी हो, हो जाती है। निपा वायरस है वो सबसे पहले 1998 के अंदर पाया गया था मलेशिया पेनिनसुला के अंदर, जानवरों के अंदर जो पिग्स होते हैं उनके अंदर और पिग के फार्मर्स के अंदर भी। अब तक कोई भी केस है इंडिया के अंदर डिटेक्ट नहीं हुआ है ये निपा वायरस का। तो हमारे हमें बताना है कौन सा आंसर इनकरेक्ट है, तो इनकरेक्ट कौन सा है? डी, क्योंकि इंडिया, इंडिया और बांग्लादेश के अंदर दोनों के अंदर एक ही साथ पाए गए हैं ये केसेस। निफा वायरस है ये जूनोटिक वायरस है जो कि ट्रांसमिट हो सकता है, जो कि ट्रांसमिट होता है एनिमल से ह्यूमन के अंदर, और किस किस तरह हो सकता, और ये कंटेमिनेटेड फूड की वजह से या फिर डायरेक्ट लोगों की जिसका डायरेक्टली जिसको ये पहले से ही डिजीज़ है उसके उसके कांटेक्ट में आते हैं तो उससे फैल जाती है ये। काफ़ी इलनेस, काफ़ी इलनेस देखने को मिलती है। ज़्यादातर जो एसिम्टोमेटिक होते हैं, जो कि जिनके अंदर इन्फेक्शन दिखाई नहीं देते हैं, उनकी वजह से ये बीमारी फैलती है और उनके अंदर ये रेस्पिरेटरी इलनेस और फैटल इंसेफेलाइटिस भी कर देती हैं। रिसेंटली क्या हुआ है कि एंटीबॉडी एजेंट्स हैं वो निपा वायरस की डिटेक्ट की गई हैं कुछ स्पीसीज के अंदर, कहाँ पे? महाबलेश्वर महाराष्ट्र के अंदर। ये स्टडी रिसर्चर्स के द्वारा की गई है जिसके अंदर वायरस और उसकी एंटीबॉडी दोनों ही डिफरेंट बैट स्पीसीज के अंदर पाई गई हैं, इस वजह से ये न्यूज़ में आ गया है, तो इसके बारे में क्वेश्चन बन सकता है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, इन सभी स्टेटमेंट को कंसिडर करना हमें किसके रेफरेंस में? मिशन कर्मयोगी। ये मिशन, इसका एम रखा गया है कि कैपेसिटी डेवलपमेंट की कैपेसिटी डेवलपमेंट की जाएगी सभी माइग्रेंट लेबर्स की कंट्री के अंदर, और कैपेसिटी बिल्डिंग किसके थ्रू की जाएगी? ये डिलीवरी की जाएगी किसके थ्रू? जो आई गवर्नमेंट कर्मयोगी डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसके रिगार्डिंग, उसके द्वारा। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है हमें ये बताना है। फर्स्ट ओनली, सेकंड ओनली, दोनों या दोनों में से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ए, क्योंकि पहली स्टेटमेंट वो इनकरेक्ट है। यहाँ पे माइग्रेंट लेबर्स की बात नहीं हो रही, यहाँ पे हमारे जो फेवरेट डे है सिविल सर्विसेज के बारे में बात हो रही है, इसके बारे में देख लेते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, इसने रिसेंटली अप्रूव किया है national programme for civil service capacity building, इसका नाम दिया गया है मिशन कर्मयोगी। ट्रांसफॉर्मेशनल शिफ्ट लाया जा सके रूल बेस से, रोल बेस के अंदर कैपेसिटी डेवलपमेंट की जाएगी सभी जो सिविल सर्वेंट्स हैं कंट्री के अंदर। और ये इस प्रोग्राम का एम क्या है? ताकि इन्हेंस किया जा सके सिटीजन एक्सपीरियंस को, और गवर्नमेंट किसके थ्रू, किसके बारे में, गवर्नमेंट सर्विसेज और जो अवेलेबिलिटी है कॉम्पिटेंट वर्कफोर्स की उसके बारे में भी। और इसके अंदर इफेक्टिवली रोल आउट किया जाएगा कॉम्पिटेंसी ड्राइविंग मिशन, जो कि एक सर्व स्पेशल पर्पज़ व्हीकल है जिसे कर्म योगी भारत का नाम दिया गया है। ये एक नॉन प्रॉफिट कंपनी बनाई जा रही है और इस किसके अंदर section 8 of companies act 2013, ये 100% गवर्नमेंट ओन्ड आइडेंटिटी है, गवर्नमेंट की कंपनी है ये।
कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी आई गवर्नमेंट कर्मयोगी प्लेटफॉर्म के द्वारा। ये स्कीम है, ये कवर करेगी 46 लाख सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को सभी लेवल पे। इसके इसके अंदर 510 करोड़ का खर्चा आने की बात है पाँच साल के अंदर। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, कंसिडर करना है इन सभी स्टेटमेंट को हमें किसकी रेफरेंस में, नेचुरल रबर के रेफरेंस में। इंडिया है उसके अंदर Karnataka top rubber producing state है और रबर है वो नेचुरल रबर है, उसकी प्लांटेशन की जाए के लिए टेम्परेचर चाहिए twenty five point six degree Celsius और मॉइस्ट और ह्यूमिड क्लाइमेट की ज़रूरत होती है। और इंडिया है वो फिफ्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है किसका, नेचुरल रबर का। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है हमें ये बताना है। First and second only, second and third only, first and third only, या फिर ये सभी के सभी। तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, बिकॉज जो स्टेटमेंट सेकंड है वो बिल्कुल सही है, हमसे इनकरेक्ट पूछा गया है तो इनकरेक्ट कौन सी है, सेकंड, फर्स्ट एंड थर्ड। इसके बारे में देख लेते हैं। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये नेचुरल रबर है जिसे कलेक्ट किया जा रहा है। इसके बारे में बताते हैं। रिसेंटली क्या हुआ है, दुनिया की पहली जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर प्लांट है उसको डेवलप किया गया है रबर रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा, जो कि आसाम के अंदर लोकेटेड है। ये रबर प्लांट के बारे में इस तरह का पहला डेवलपमेंट है जिसके अंदर माउंटेन्स हैं नॉर्थ ईस्ट रीजन की, वहाँ पे भी इसको लगाया जा सकता है। जेनेटिकली मॉडिफाइड टेक्नोलॉजी है, ये अलाउ करती है ट्रांसफ़र जो स्पेसिफिक ट्रेड्स हैं यूज़ करके लेबोरेटरी टेक्निक्स के थ्रू। जीएम रबर है वो एडिशनल कॉपीज़ हैं एम एन एस ओ डी की, और इसके अंदर manganese containing super oxide dismutase है, प्लांट के अंदर इंसर्ट किया गया है। इसे बर्दाश्त कर पाएगी जो अगर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है विंटर सीजन के अंदर नॉर्थ ईस्ट रीजन के अंदर, तो वो उसे भी बर्दाश्त कर पाएगी। ये एक जीन है जिसके अंदर एबिलिटी है ताकि प्रोटेक्ट किया जा सके प्लांट को एडवर्स इफेक्ट की, जो इन्वायरमेंट की स्ट्रेस की वजह से, जो वहाँ पे बहुत ज़्यादा अगर ठंड ठंड होती है, सर्दी होती है, उसे भी ये बर्दाश्त कर सकती है और गर्मी को भी। नेचुरल रबर है उसको वो एक इक्वेटोरियल क्रॉप है, स्पेशल कंडीशन के अंदर ग्रो करती है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज़ के अंदर। इसके लिए क्या क्या कंडीशंस चाहिए होती हैं, टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस चाहिए और ह्यूमिड और क्लाइमेट मॉइस्ट और मॉइस्ट और ह्यूमिड क्लाइमेट की ज़रूरत होती है। रेन रेनफॉल है वो 200 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा होना चाहिए। सोइल टाइप है वो रिच होना चाहिए किसके अंदर, एलुवियल सॉइल के अंदर। और सबसे पहला रबर प्लांटेशन का लगाया गया था इंडिया के अंदर 1902 में, कहाँ पे, केरला पेरियार के अंदर, पेरियार रिवर के ऊपर। और इंडिया है करंटली सिक्स लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जो नेचुरल रबर है उसका वर्ल्ड के अंदर। और इसकी प्रोडक्टिविटी को देखें तो हम six lakh ninety four thousand ton है दो हज़ार सत्रह अठारह का डाटा है उसके अकॉर्डिंग। और रबर प्लांटेशन में सबसे आगे है केरला, फिर तमिलनाडु, फिर है कर्नाटका। और अगला क्वेश्चन है येलो गोल्ड 48, ये रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिलती है। ये किस चीज़ की वैरायटी है, मैंगो की, बनाना की, वाटरमेलन की या पपाया की? तुम्हारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा सी, ये वाटरमेलन की है। आप इसकी पिक्चर देख सकते हैं, ये कुछ ऐसी दिखाई देगी। हमने आज तक देखा है कि यहाँ पे रेड कलर का होता है, बड़े टेस्ट से खाते हैं, बड़े चाव से खाते हैं, पता नहीं ये कैसा होगा।
जिसने खाया है वो अपने बता सकता है अपना एक्सपीरियंस comment section के अंदर। जर्मन एग्रोकेमिकल मेजर बेयर इन्होंने लॉन्च किया है पहली वैरायटी किसकी, येलो वाटरमेलन की, जिसे येलो गोल्ड 48 नाम दिया गया है। सेमिनस ब्रांड इंडिया के अंदर लॉन्च किया गया है। इसके अंदर वाटरमेलन की वैरायटी है वो येलो कलर की दिखाई देगी और ये कमर्शियली इंट्रोड्यूस किया गया है। ये इसका दो साल तक लोकल लेवल पे ट्रायल चलेगा कि इसका कैसी परफॉर्मेंस रहती है, उसके बाद में पूरा इंप्लीमेंट किया जाएगा। वैरायटी का कल्टीवेशन अक्टूबर से फरवरी के बीच में किया जा सकता है और हार्वेस्ट किया जा सकता है अप्रैल से अप्रैल उसके बाद में। फिर ये वो क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कल देना था। इनमें से कौन से कौन सा नेशनल पार्क है जो आसाम के अंदर लोकेटेड है? मानस, ओरांग, रायमोना या फिर डिब्रू सिको। तो इनमें से कौन सा आंसर करेक्ट है हमें बताना है। First second third, second third fourth, first third fourth या फिर ये सभी की सभी। तुम्हारा आंसर क्या है? हमारा आंसर है डी, बिकॉज ये सभी की सभी इसके अंदर लोकेटेड है। इसके बारे में जान लेते हैं। स्टेट गवर्नमेंट है उसने जो दिहांग नेशनल पार्क, दिहांग को, दिहांग पिटिका को एक नेशनल पार्क के रूप में एक्सेप्ट किया है चार दिन के बाद में, जबकि जबकि इसमें से 422 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया को रायमोना नेशनल पार्क बोला गया था, अनाउंस किया गया था वेस्टर्न आसाम, जो कि कोझिकोड डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेटेड है। आसाम के अंदर पांच नेशनल पार्क हैं जिनके नाम है रायमोना, काजीरंगा, मानस, नामेरी, ओरांग और दिब्रू सिको। रायमोना नेशनल पार्क है वो बोडोलैंड टेरिटरी रीजन के अंदर आती है और मानस नेशनल पार्क है वो इंडिया और भूटान के बॉर्डर के ऊपर देखने को मिलता है और ये भूटान के बॉर्डर को भी क्रॉस कर जाता है। यहाँ पे आप लोकेशन देख सकते हैं इन सभी नेशनल पार्क की। अब आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको देना है। हाउस प्राइस इंडेक्स HPI ये रिलीज़ किया गया है किसके द्वारा? नीति आयोग के द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा या फिर ministry of housing and urban affairs के द्वारा। So this is it for today. Thank you for listening.